हे गई स्वागत है आप सभी का एक बार दुबारा से हमारे चानल क्लस्टर कर्यार में आज आप सभी को मैं इस वीडियो में बताऊँगा कि डियू के बैस्ट कोर्सिस फॉर कॉमर्स ट्रीम कौन से हैं उनमें आपको एड्मिशन कैसे मिल देगा उसका एड्मिशन प्रोसेस क्या है वो सारी चीज़े मैं आपको इस वीडियो में डीटल में बताऊँगा तो वीडियो को आपको क्या करना है एंट तक देखना है और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकम को प्रेस करना बिल्कुल भी न भूलें ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और चल दिये शुरू करते हैं इस वीडियो को जादस टाइम ना लेते हुए सबसे पहले मैं आपको बता दूँ डेली निवर्स्टी जो अपने बीकॉम आपको प्रोग्राम कोर्स को undergraduate level पे दो modes के थुरू आपको offer करती है पहला तो है आपका regular mode और दूसरा है distance mode आप इन courses को दोनो ही modes किसी भी एक mode से कर सकते हो distance mode में आपका admission easily हो जाता है बट regular mode में जो admission है वो cutoff के basis पे होता है most popular courses में जाना जाता है Delhi University का BCOM कोर्स क्योंकि यहां पे जो BCOM कोर्स के cutoff जाती है वो जाती है 90 प्लस मैक्स जो top के colleges है उनमें जाती है 95 प्लस जर्नल के डिग्री तो यह top के courses है admission merit based होता है आपके 12th के top 4 subject के marks के basis पे cutoff आती है फिर आपका counseling होता है counseling के बाद admission process आपको अपने document देने होते हैं और बाकी जो further process है वो complete करने के बाद आपका admission हो जाता है done next बात करते हैं जो हमारे पास top का second most popular course of DU है वो है BA, BMS and BA in economics यह तीन courses जो है management courses for commerce stream students वो बहुत ही जदा popular है लेकिन यह इसमें आप इस course को सिर्फ regular mode के through ही pursue कर सकते हो इसमें कोई distance mode नहीं है पहले चीज मैं आपको बता दू साथ ही जो यहाँ पे BBA और BMS और BA in economics के लिए entrance exam इसमें आपको entrance exam देना होता है पहले उसके बाद ही आप merit list में fall करोगे जो उनकी separate merit list होगी आपके entrance exam के बाद बनाई जाती है तो इसमें भी काफी जादा student apply करते हैं entrance exam देते हैं जिनका अच्छा score होता है उनको और अची rank होती है उनी को admission offer किया जाता है जो next courses है वो हमारे post regression के top के courses जिनमें आप Delhi University admission ले सकते हो commerce stream के होके so number one है हमारे पास amcom masters in commerce so वो आप उसमें भी दो mode के through admission ले सकते हो जो मैंने आपको बता है पहला regular mode दूसरा distance mode school of open learning के through तो जो regular mode होता है इसमें और SOL mode में दोनों के लिए common entrance test होता है जो DU conduct करवाती है उसके बाद आपका जो जिनके higher marks होते हैं और जिनोंने regular college prefer किया होता है वो लोग अपना regular college admission ले ले लेते हैं जिन भी colleges में वो courses available है या फिर जिनोंने अपना distance learning को prefer किया होता है वो लोग और उनके marks कम होते हैं थोड़ा entrance exam में उनको alert कर दिया जाता है जो school of open learning के under so mcom में भी आप admission ले सकते हो after completing your undergraduate in bcom stream और any stream so उसके लिए eligibility criteria भी different है but आप entrance exam अपके लिए common है वो देना ही पढ़ेगा आपको अगर आप mcom stream में admission ले ले साते हो DU में next चलते हैं हमार पास जो PG का top का course है commerce के लिए DU में वो है MBA MBA आप सभी जानते होंगे आप सभी ने सुना ही होगा Delhi University की जो faculty of management studies है जो की आपको MBA course offer करती है वो काफी जादा popular है after IIM इसको देखा जाता है क्योंकि इसकी जो fees है वो बहुत ही nominal है आपको IIM की टककर में जो fees है उसके कम से कम है affordable fees है साथ ही जो आपकी package की बात करें placement जो होती है वो होती है IIM की टककर की क्योंकि इसमें जो average package भी जाता है वो 15-16 लाख रुरपे पर NM जाता है और highest package 1 करोड तक भी टच कर चुका है इसलिए Delhi University का MBA course है वो बहुत जादा popular है इसमें admission आपका cat के based होता है आपके cat के marks देखे जाते हैं और भी बहुत सारे waiters देखा जाता है उसके उपर मैंने already complete video बना रखी है How to get admission in MBA DU तो वो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर i button में वो video का link पिन कर दिया है So go and watch it I hope guys आप सभी के लिए video informative रही होगी अगर इसी तरह की videos को देखने के लिए channel को जरूर subscribe करें अगर आप चाते हैं कि किसी topic में video बनाओ तो comment section में जरूर share करें हमार साथ इस video को अपने दोस्तों के साथ share करें लाइक नहीं किये अगर अभी तक आपने यह video तो जरूर like करें motivation जरूर दें इसी तरह की videos को और जादा बनाने के लिए बाकी thank you God bless you all